हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप सबको स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। तो अभी Malaysia सीरीज चल रहा है और लास्ट वीडियो में मैंने visa on arrival, rather conditional visa on arrival के ऊपर एक वीडियो दिया था। होपफुली आपको पसंद आया होगा और uh, वो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। सो, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आप अगर India से Malaysia जा रहे हो एज एन टूरिस्ट, सो आपको कैसे क्या वीज़ा लेना है। So basically will talk about the e visa, ठीक है। सो उससे पहले मैं एक चीज़ आप सबको बताना चाहता हूँ कि अभी YouTube में बहुत सारे Videos आप ई एंट्री आई वीज़ा के बारे में देख रहे होगे, ठीक है। तो मैं आपको ये चीज़ बता के रखना चाहता हूँ कि there is nothing called e entry I visa now, ठीक है। ई एंट्री आई वीज़ा जो पंद्रह दिन के लिए वैलिड था वो पेंडेमिक से पहले होता था Malaysia के लिए, इंडियंस के लिए, लेकिन पोस्ट पेंडेमिक अभी वो स्क्रैप हो गया है। So there is nothing called e entry I visa. So the only visa that is valid for Indians to visit Malaysia is e-visa, ठीक है, जिसके बारे में हम आज बात करेंगे, ठीक है। सो, uh, चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले uh, uh, हम बात करेंगे अबाउट द डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए uh, हमारे evisa के लिए। सो, uh, सबसे पहला and foremost document to visit any country is the passport with six months validity, ठीक है, वो रहा पहला डॉक्यूमेंट। सेकेंड, evisa का प्रिंट आउट, तो मैं बताऊंगा कि वो evisa जो पीडीएफ आपको इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से मिलता है वो कैसे क्या करना है, that will be next in this video. So उसका प्रिंट आउट चाहिए। उसके बाद बोर्डिंग पास जो आपको एयरलाइंस देता है उसको रखे रहना till your immigration is done. उसके बाद वो मांगते हैं फंड्स, यहाँ पर जैसे आपको दिख रहा होगा ना, वो फंड्स मांगते हैं, but funds funds means not in liquid cash, जैसे हम थाईलैंड में मांगते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि basically they want to know कि आपके पास खर्चा करने के लिए आपके अकाउंट में पैसे है, ठीक है। सो, जब आप जा रहे हो, हो सके तो किसी भी इंडियन हाँ, एटीएम से आपका एक स्टेटमेंट ले लेना, आपका डेबिट कार्ड का एक स्टेटमेंट ले लो, मतलब अकाउंट में कितना पैसा है। जस्ट uh, मैं जब गया था मुझे कुछ भी पूछा नहीं था फंड्स के बारे में, but for a safety reason आप वो करके ले जाओ, बट जनरली वो पूछेंगे नहीं, ठीक है। वो हो गया। उसके बाद एज यूजुअल रिटर्न फ्लाइट उनको देखना होता है और accommodation, accommodation first day is must, तो पहले दिन का जरूर करके जाना। So these are the document that is required for e visa, ठीक है। So now will proceed to कैसे हम evisa अप्लाई करेंगे, ठीक है। सो, जैसे आप देख रहे हो रहे, ये है इमिग्रेशन ऑफ Malaysia का वेबसाइट, ठीक है। इसका लिंक मैं अपने वीडियो में दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो यहाँ आप जा सकते हो इस वेबसाइट में। तो ये ऑथेंटिक वेबसाइट है।
तो ये वेबसाइट में जैसे आप जाओगे ना, आपको दो चीज दिख रहा होगा। पहले है न्यू यूजर, फिर एक है returning user. So new user basically those people जो कभी भी यहाँ पर अपना अकाउंट रजिस्टर नहीं किया है उनके लिए, लाइक पीपल लाइक यू जो पहले आ रहे हैं। रिटर्निंग बेसिकली जो पहले इसमें अकाउंट क्रिएट कर चुके हैं। सो अगर आप न्यू यूजर हो तो आप न्यू यूजर में क्लिक करोगे तो ऐसा एक फॉर्म आएगा। इस फॉर्म को आप फिलअप करके रजिस्टर बटन जैसे दबाओगे, आपके मेल आईडी में एक मेल आएगा कि now you are registered to this e visa portal, और वो आपका जो आईडी एंड पासवर्ड आपके पास रहेगा। सो नाउ आपको फिर से इस पे लॉगिन करना है, इस पेज पे जाना है और यहाँ पर रिटर्निंग यूजर पे क्लिक करना है। तो रिटर्निंग यूजर जैसे क्लिक करोगे आपको ये पॉपअप आएगा जिसमें आईडी, पासवर्ड और कैप्चा, इन तीनों जैसे दोगे ना, you will land on to the home page. ये वीजा, evisa के होम पेज में आप लैंड करोगे ऐसे। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो ना, एक आइकॉन है जो लिखा है अप्लाई नाउ, तो आपको जाके अप्लाई नाउ में क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड, उसके बाद देखोगे वो evisa का टाइप्स पूछेगा, तो उसमें हमको टूरिस्ट सिलेक्ट करना है, फिर प्रोसीड। उसके बाद will land on to this page. So ये पेज बेसिकली आपके सब डिटेल्स मांगेगा। फर्स्ट पार्ट आपको क्या करना है, एकोमोडेशन और फ्लाइट के डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। सेकेंड पार्ट में आपके जितने सारे डिटेल्स हैं पासपोर्ट के वो भरना है और फोटोग्राफ अपलोड करना है। सो, ये जो फोटोग्राफ अपलोड है ना, उसका डायमेंशन क्या होना चाहिए, बैकग्राउंड, सब कुछ मैं एक एफएक्यू दे दूंगा मेरे डिस्क्रिप्शन में, उसमें आप देख सकते हो। This is an FAQ given by the immigration of Malaysia, वो देख लोगे तो बहुत ईजी रहेगा। उसके बाद वहां पर देखोगे ना एक एकोमोडेशन है Malaysia का, that will be your first day hotel details, वो आप वहां पर डाल देना, that will be your local Malaysia address, ठीक है। तो ये सब चीजें जैसे भर दोगे उसके बाद क्लिक करोगे नेक्स्ट में तो प्रीव्यू पेज आएगा। So preview page is basically जहां पर आप चेक करोगे कि आपने जो सब डिटेल सब कुछ डाला है वो सही है या नहीं। Once that is done, next जब क्लिक करोगे you will be now on to processing. Processing मतलब पेमेंट में आप आ जाओगे, पेमेंट गेटवे में। सो पेमेंट में क्या होगा, 105, 105 रिंगेट उसका फी है और point eight percent, point eight जो होगा उस अमाउंट का, that will be your transaction fee. आप नेट बैंकिंग से करो, कार्ड से करो, जिसमें भी पेमेंट आप कर रहे हो, आपको ट्रांजैक्शन फी देना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे आप ट्रांजैक्शन फी दे दिए और पेमेंट सक्सेस हो गया, आपको एक मेल आएगा कि आपका evisa उनके पास आ गया है एंड दे आर प्रोसेसिंग। ये मेल आने के 2 घंटे से लेके 48 आवर्स के अंदर आपको आपका वीजा मेल के थ्रू मिल जाएगा पीडीएफ में, ठीक है। मेरा अराउंड 4 आवर्स, uh, 7:30 टू 8 पी एम में मैंने किया था, रात के 12 बजे से पहले मुझे मेरे मेल आईडी में आ गया था, दोनों मेरा और वाइफ दोनों का वीजा आ गया था। तो बहुत ईजी है, आराम से आ जाएगा। हाँ, 48 आवर्स और 2 डेज इज बेसिकली जब जब इमिग्रेशन ऑफिस खुला है उनका, उसको लेके, अगर बीच में कोई छुट्टी पड़ा तो वो एक दिन आगे चला जाएगा, बट जनरली 4 आवर्स में आ जाएगा, तो ज्यादा टेंशन मत लेना, इट विल कम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से आ जाएगा। सो, जैसे वो डॉक्यूमेंट आया उसको आपको प्रिंट आउट करना है, बाकी सारे डॉक्यूमेंट को लेके आपको सीधा फ्लाइट से उतर के इमिग्रेशन ऑफिसर के पास चले जाना है, ठीक है। इमिग्रेशन ऑफिसर्स को ये सब चीजें दिखाओगे, वो आपका हैंड प्रिंट वो लेंगे, रेटिना, फिर फोटो खींच के सब करके फिर आपका डॉक्यूमेंट में ठप्पा मार के डन, यू आर नाउ, आपका evisa हो गया, now you can go inside Malaysia, फिर आप आराम से तीस दिन वहाँ रहो, ठीक है। सो ये वीजा जो है ये सिर्फ और सिर्फ तीस दिन के लिए वैलिड है। Visa fee one zero five plus point eight percent transaction fee, ठीक है। So this is what the visa is. Now मैंने आपको सब डिटेल्स बता दिया इसका कैसा क्या है। इसमें एक क्वेश्चन भी मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। So the first and foremost question है, जैसे आप ये स्क्रीनशॉट देख रहे होगे ट्विटर से, ये इमिग्रेशन ऑफ Malaysia का स्क्रीनशॉट है। सो, दो महीने पहले ये वेबसाइट पूरा डाउन हो गया था, ठीक है, और ऐसा हो गया था कि कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशंस जा नहीं पा रहे थे, तो वो ऑफलाइन एप्लीकेशंस ले रहे थे टूरिस्ट वीजा के लिए, जो कि सिर्फ दिल्ली एंड मुंबई में होता है, ठीक है। सो ये वेबसाइट थोड़ा सा और बिहेव करता है। So the time your bookings are done, I will tell you कि तभी के तभी जाके evisa कर लो, don't wait for the last minute. दो वो आ जाता है चार पांच घंटे में, बट मेरे हिसाब से कर लो, ये वेबसाइट का कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। Let me very clear to you, so जितना जल्दी हो सके कर लो उसको, ठीक है। फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, ये जब evisa आप कर रहे हो मोबाइल से मत करना, लैपटॉप या पीसी से और एक अच्छे इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ करना। द रीजन बीइंग, इसके बहुत सारे पेमेंट गेटवे में इशू हो जाता है। अगर इंटरनेट सही नहीं है ना, वहाँ पेमेंट गेटवे में सक्सेसफुल नहीं होगा, आपके पैसे कट जाएंगे, बट आपका evisa रिजेक्ट हो जाएगा बिकॉज पेमेंट उनको मिला नहीं। पैसे वापस आ जाएंगे, 105 रिंगेट आपको वापस आएंगे, बट आपका जो ट्रांजैक्शन फी है 0.8% वो वापस नहीं आएगा। सो बी वेरी केयरफुल, अच्छा इंटरनेट कनेक्टिविटी रखो, लैपटॉप या पीसी से करो, मोबाइल से मत करना, ठीक है। सो, उसके बाद ये सब चीजें हो गया आपके पास, आराम से आप मतलब आपके पास डॉक्यूमेंट आ जाएगा, आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और कुछ भी डाउट आपको अगर लग रहा है ना, मेरा एफएक्यू है या मेरा इन द सेंस मैंने वो एफएक्यू जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट का दिया हुआ है मलेशियन इमिग्रेशन, उसका लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उसको पढ़ लोगे ना तो आपको सब कुछ डिटेल्स आ जाएगा, कुछ कुछ मतलब कुछ भी टेंशन नहीं रहा है। वेरी इजी प्रोसेस है, पोर्टल बहुत ही इजी है, तो आराम से वो कर सकते हो, ठीक है। So this is what the video is all about the evisa, कैसे आप क्या करोगे। मिथ एक मैंने आपका ब्रश किया जो कि ई एंट्री है वीजा, बहुत ज्यादा लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं, ई एंट्री है वीजा, ई एंट्री है visa for Malaysia, there is nothing called e entry visa, वो टोटली स्क्रैप्ड हो चुका है। तो वो सब चीजों में मत पड़ो, evisa ही है जो आपको करना है और जाना है, ठीक है। सो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा होगा।
और बहुत सारे लोग मेरे Videos देख रहे हो but 90% percent of them are not subscribing. हो सके तो वीडियो सब्सक्राइब कर लो सो दैट मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और मैं अच्छा अच्छा वीडियो लेके आऊँगा। अभी Malaysia सीरीज स्टार्ट हो रहा है, सो बहुत सारे अच्छे अच्छे Videos आगे आने वाले हैं। तो डेफिनेटली जैसे जैसे आप लोग इंटरेस्ट बढ़ाते जाओगे मेरे Videos और अच्छे होते जाएंगे और आपको उतना हेल्पफुल भी होगा। So that's it for today friends, will meet in next videos of Malaysia series. Bye bye.